जो जीता वही सिकंदर, हिम्मत वाला, वक्त हमारा है। चाची 420 और संग्राम जैसी फ़िल्मों में काम कर चुकी एक्ट्रेस AYESHA JHULKA ने नब्बे के दशक में बड़े पर्दे पर राज किया। AYESHA JHULKA ने हिंदी फ़िल्मों के साथ साथ तेलुगु, कन्नड़ और उड़िया फ़िल्मों में भी काम किया है। AYESHA JHULKA ने साल उन्नीस सौ इक्यानवे में आई फ़िल्म कुर्बान से Bollywood में डेब्यू किया। इसके बाद मंसूर खान के डायरेक्शन में बनी फ़िल्म जो जीता वही सिकंदर में आमिर खान के अपोजिट दिखाई दी। इस फ़िल्म में आयशा ने अपनी मासूमियत और एक्टिंग से दर्शकों को अपना दीवाना बना दिया। वहीं ये फ़िल्म हिट हुई और वह अपने करियर में सातवें आसमान पर पहुँच गई। लेकिन अपने सफल मुकाम को छोड़ आयशा ने लाइमलाइट से दूर एक आम व्यक्ति की तरह अपनी ज़िंदगी जीने का फैसला किया। उन्होंने साल 2003 में कंस्ट्रक्शन टाइकून समीर वाशी से शादी की, लेकिन शादी के करीब 17 साल बाद भी उनके बच्चे नहीं हैं। इसकी वजह के बारे में उन्होंने हाल ही में खुद खुलासा किया था। 48 साल की आयशा ने हाल ही में एक वेब पोर्टल से बात की थी और बताया था कि उन्होंने क्यों Bollywood को बाय कहा और शादी के बाद बच्चे ना पैदा करने का फैसला किया। आयशा ने बताया उन्होंने जल्दी फ़िल्मों में काम करना शुरू कर दिया था, इसलिए वो कभी भी एक आम इंसान की लाइफ नहीं जी पाई। इसलिए उन्होंने नॉर्मल लाइफ जीने के लिए Bollywood से दूर रहने का फैसला किया और उनका कहना है कि उन्होंने ये फैसला बिल्कुल सही लिया था। उन्हें इस फैसले की वजह से एक नॉर्मल लाइफ जीने का मौका मिला। इसके आगे आयशा ने मां ना बनने के फैसले पर भी बात की और बताया कि मेरे बच्चे नहीं हैं क्योंकि मैं खुद बच्चे नहीं चाहती थी। मैं अपने काम और सामाजिक कार्यों पर बहुत समय और एनर्जी इस्तेमाल करती हूँ और मैं खुश हूँ कि पूरे परिवार ने मेरे इस फैसले को स्वीकार किया। आयशा ने इस बातचीत के दौरान अपने पति की भी तारीफ की। आयशा ने अपने पति के बारे में बताया कि वो बहुत अच्छे इंसान हैं और उन्होंने उनके हर फैसले में उनका साथ दिया है। आयशा ने कहा कि समीर ने ज़िंदगी के हर पड़ावों में मेरी मदद की और मेरी ज़िंदगी को बेहतर बनाया है। साथ ही मैं जो भी करना चाहती थी उसमें मेरा समर्थन किया। मुझे कभी किसी तरह का प्रेशर महसूस नहीं हुआ। आपको बता दें कि एक वक्त था जब आयशा को स्लिप डिस्क की भी समस्या थी और वह पूरे दिन बेड पर रहती थी। फिलहाल आयशा इन दिनों अपना बिजनेस संभाल रही हैं। उन्होंने सैमरॉक कंस्ट्रक्शन कंपनी, एक क्लोथिंग लाइन, एक स्पा और बॉटिक रिजॉर्ट गोवा में खरीदा है। Bureau report E24.
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप entertainment की कोई भी खबर मिस ना करें। चाहे Bollywood और टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल, बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिब्रिटीज की डेटिंग, फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कंट्रोवर्सीज, हर वीडियो मिलेगा E24 पर। तो फिर धमाकेदार entertainment के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए E24।